हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे हेल्दी और टेश्टी ओट्स वालनट केक वैसे तो हम केक को अवन और कुकर दोनों में ही वेक कर सकते हैं लेकिन आज हम केक को कुकर में वेक करेंगे इसके लिए हमें क्या क्या चीजे चाहिए होंगी जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं सबसे पहले हम गैस पर कुकर को गरम होने के लिए रखेंगे यहां पर हम पांच लिटर का कुकर लेंगे इसके अंदर हम 250 ग्राम की करीम नमक डालेंगे और नमक को चारों तरफ से अच्छे से फैला लेंगे यहां मैंने खाने वाले नमक का ही यूस किया है अब हम इसके अंदर एक वायर की रैक रखेंगे और इसको प्री हीट होने के लिए दस मिनट के लिए लो मीडियम फ्लो पर गरम होने के लिए रख देंगे यहां पर मैंने कुकर की सीटी और रवर को निकाल दिया है अब हम इसको गरम होने के लिए दस मिनट के लिए रख देंगे यहां पर मैंने कुकर्स या आप कोई भी ओर्स ले सकते हैं इसको ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे ओर्स को मैंने grinder में grind कर लिया है 1.5 cup grind कियो है हो ओर्स 1.5 cup milk 1.5 cup condensed milk 1.5 cup cutaway walnuts 1.4 cup oil 1 teaspoon baking powder 1.5 teaspoon baking soda vanilla essence और ये cake के tin और spatula चले हम cake बनाना start करते हैं यहाँ पर एक बड़े बाउल में हम सबसे पहले oil डालेंगे और अब हम इसमें पिसी हुई सुगर डालके इसको बीटर से बीट कर लेंगे इसे हम अच्छे से मिला लेना है अब हम इसमें condensed milk एड़ करेंगे और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसमें 1.4 teaspoon के करी vanilla essence मिला लेंगे और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे और जो हमने 1.5 cup milk लिया था उसको भी अब हम डालके इसको भी अच्छे से मिला लेना है ड्राइ इंग्रीडिन्स को भी हम मिला लेते हैं यहां पर 1.5 cup oats ग्राइंड की हुए हुए 1 teaspoon की करी baking powder 1.4 teaspoon की करी baking soda डालके हमें इसे अच्छे से मिला लेना है सबसे पहले हम अपने टिन को मेल्टेड बटर से ग्रीस कर लेते हैं केक टिन में बटर को अच्छे तरह से चारो तरफ लगा लेना है ताकि बेक होने के बाद केक हमारा आसानी से निकल आए है और अब हम इसमें थोड़ा सा सूखा मैदा डालेंगे और टिन को चारो तरफ से हिला लेंगे ऐसा करने से केक हमारा टिन में चिपकता नहीं है और जितना एक्ष्ट्रा मैदा टिन के अंदर इसको हम बहार निकाल लेंगे ड्राइ इंग्रीडियन्स और लिक्विर इंग्रीडियन्स को अब हम मिला लेंगे थोड़ा थोड़ा सा ओर्स फ्लार हम इसमें मिलाते जाएंगे और केक का बैटर तायार करेंगे अगर आपको लगता है कि मिल्क की और जरूरत है तो आप इसमें थोड़ा मिल्क और एड़ कर सकते हैं मैंने हाफ कप के करीब इसमें मिल्क डाला है अब ही हम इसको अच्छे से मिला लेंगे half cup milk ही में इसमें डाला है केक का बैटर बिलकुल perfect है अब हम इसमें chopped कियो हुए walnuts मिलाएंगे और इसे भी हमें अच्छे से मिला लेना है केक का बैटर रेडी है अब हम इसको टिन में डालेंगे आप देख सकते हैं कि मैंने इसको कितना तिक रखा है और टिन को में आदा ही बनना है मैं इसे जादा नहीं बनना है क्योंकि केक बेख होने के बाद पूरा उपर तक फूल जाएगा और उपर से चॉप किवे वालनट जडा लेंगे इधर हमारा कुकर भी प्री हीट हो गया है 10 मिनट हो चुके हैं अब हम इसको कुकर के अंदर 40 मिनट के लिए बेख होने के लिए रख देंगे 35 मिनट के बाद हम इसे एक बाद चेक कर लेंगे 35 मिनट के बाद अगर हमें लगता है कि 5 मिटे के लिए हमें और रखना तो ही हम केक को बेक करेंगे हमारा केक भी इदर बेक हो गया है इसको अभी हम एक चाकु से चेक करेंगे या फिर आप टूथ पिक से भी इसको चेक कर सकते हैं इसके अंदर हम एक चाकु डालेंगे अगर चाकु क्लीन है तो मतलब केक बेक हो लिए अभी रख देना है फिर हम इसको पीसिज में कट करके आपको दिखाएंगे एक बिल्कुल ठंडा हो गया है अब हम इसको पीसिज में कट करेंगे आप देख सकते हैं कि कितना सॉफ्ट और स्पॉंजी ओर्ट्स का केक बनके तयार है टेश्टी हेल्दी ओर्ट्स वालनट केक बनके तयार है बच्चे भी इसे बहुत पसंद करेंगे और हम भी इसे टी और काफी के साथ इंजॉय कर सकते हैं चलिए हम अपने नेक्ट वीडियो में मिलते हैं थैंक यू